नमस्कार साथियों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे I S P C S prelims को ध्यान में रखते हुए टेस्ट सीरीज सॉल्व कर रहे हैं। इसमें आपके वही क्वेश्चंस लिए जाते हैं जो आपकी परीक्षा के पॉइंट व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण रहते हैं। याद रखिए, इस तरह के हम लोग चार टेस्ट आपके ख़त्म कर चुके हैं और mock test for I S P C S के नाम से जो आपकी प्ले लिस्ट सूची है उसमें आपके पहले वाले सभी टेस्ट डले हुए हैं और इन सभी की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। ठीक है, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। और टेलीग्राम की लिंक आपको नीचे आपकी जो आपने देखा होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसी में आपकी मिल जाती है, या फिर आप लोग सर्च कर सकते हैं I S P C S motivational student zone के नाम से आपका टेलीग्राम चैनल है। याद रखिए, इस तरह के आपके क्वेश्चंस जिस भी परीक्षा में बनते हो, इस तरह के आपके क्वेश्चंस जहाँ भी आते हो, फिर चाहे आपका सिविल सर्विस हो या फिर आपका स्टेट PCS हो जिनमें आप MPPSC देखते हैं, या फिर बिहार PCS, Uttar Pradesh P UPPCS यानी कि उत्तर प्रदेश संघ लोक सेवा आयोग, फिर चाहे आपका छत्तीसगढ़ PCS हो, राजस्थान PCS हो, महाराष्ट्र PCS हो, कहीं का भी हो, इस तरह के अगर ये क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं तो उन सभी परीक्षाओं के लिए आपके क्वेश्चंस जरूरी हैं। ठीक है, तो चलिए पांचवें टेस्ट का हम लोग पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्या है, निम्नलिखित में से कौन से लाभ किसान क्रेडिट कार्ड योजना के अंतर्गत शामिल है? इसे आप लोग सुनते होंगे, ग्रामीण क्षेत्रों में कुछ ज़्यादा ही चर्चा में भी रहता है किसान क्रेडिट कार्ड योजना। फसलों की जुताई के लिए अल्पकालिक ऋण आवश्यकता, बिल्कुल सही बात है। फसल कटाई के बाद का व्यय, ये भी इसमें शामिल किया जाता है। किसान के घरेलू उपभोग की आवश्यकताएं, विपणन ऋण प्रदान करना, ये भी सही है आपका। यानी कि आपके चारों कथन जो नीचे दिए गए, ये चारों कथन आपकी सही है। और इसमें क्या पूछा है, नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही सही उत्तर चुनना है हमें। एक बात और आप याद रखिए, इस पॉइंट को हमेशा बड़े ध्यान से पढ़ा करिएगा हर क्वेश्चंस की, क्योंकि आपका इसकी वजह से कई बार क्वेश्चंस हम गलत कर गलत भी कर बैठते हैं। ठीक है, किसान क्रेडिट कार्ड, इसे आप लोग केसीसी भी कहते हैं, किसानों के लिए है ये पूरी योजना। ठीक है, एक तरह से किसान कार्ड पूरी तरह से किसानों के लिए। इसमें आपके देखेंगे कि फसलों की खेती हो उसके लिए भी ऋण मिल जाता है, फसल की कटाई के बाद आने वाली खर्च के लिए भी ऋण मिल जाता है, उत्पाद विपणन के लिए ऋण मिल जाता है, किसान परिवार की उपभोग अगर ज़रूरत है उनके लिए कर आपको ऋण मिल जाएगा, कृषि से संबंधित कृषि परिसंपत्ति और गतिविधियों के रखरखाव हेतु भी आपको ऋण मिल जाएगा। ठीक है, ये आपका एक तरह से किसानों के लिए ही, किसानों को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है ये योजना। ठीक है, तो इसमें क्या डी ऑप्शन है, यानी कि चारों कथन आपके बिल्कुल सही है।
क्वेश्चन है हमारा अगला, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष निम्नलिखित में से किसके प्रोत्साहन हेतु कार्य करता है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष निम्नलिखित में से किसके प्रोत्साहन हेतु कार्य करता है? वैश्विक मौद्रिक सहयोग, बिल्कुल सही बात है। सुरक्षित वित्तीय स्थिरता, ये भी सही है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा देना, ये भी सही है। संपूर्ण विश्व से गरीबी कम करना, ये भी सही है। यानी कि चारों कथन आपके सही हैं इसमें। याद रखिए आपके जो भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है और राष्ट्रीय संगठन है, इनके बारे में हम लोग विस्तार से बात कर चुके हैं। हर को, फिर चाहे आपका डब्ल्यू एच ओ, फिर चाहे आपका डब्ल्यू टी ओ हो, इस तरह के जो भी संगठन है उन सब के बारे में हम लोग विस्तार से, बहुत ही विस्तार से पढ़ चुके हैं। और महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें डले हुए हैं। आपको अगर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बारे में बताऊं तो इस, इसमें आपके एक सौ नवासी देश शामिल, शामिल हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि I am F के एक सौ नवासी सदस्य हैं देश, ठीक है। और इसकी स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ पैंतालीस में, कब? उन्नीस सौ पैंतालीस में इसकी स्थापना हुई थी। कब? उन्नीस सौ पैंतालीस में, ठीक है। और इसके मुख्यालय भी बता देता हूँ, कई बार क्वेश्चन इससे भी बनता आता है। वॉशिंगटन डीसी में इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा। तो इसमें क्या पूछा, सही उत्तर चुनना था हमें, तो चारों कथन आपकी बिल्कुल सही है, चारों कथन आपकी सही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, निम्नलिखित में से कौन सी सूचनाएं किसान सुविधा ऐप द्वारा उपलब्ध कराई जाती है? निम्नलिखित में से कौन सी सूचनाएं किसान सुविधा ऐप द्वारा उपलब्ध कराई जाती हैं? अलग-अलग मंडियों में विभिन्न फसलों की कीमतें, सही बात है। मौसम की जानकारी, ये भी सही है। फसल के संदर्भ में कीट प्रबंधन से संबंधित विशेष जानकारी, ये भी सही है। जिले में स्थित भंडारण स्थलों एवं शीतगृहों की जानकारी, ये भी सही है। याद रखिए, किसान जो सुविधा ऐप है ये किसानों को ध्यान में रखते हुए ही विकसित किया गया है। आप जानते हैं कि हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने खुद कई बार बोल चुके हैं कि दो हज़ार बाईस तक किस हमारे देश के जो किसान हैं इनकी आय दुगनी करना है। इसी को देखते हुए कई तरह की योजनाएं भी लाई जा रही हैं, ठीक है। किसान सूचना ऐप, इसमें आप देखेंगे फिर चाहे मौसम के बारे में, डीलर के बारे में, बाजार भाव के बारे में, पादप सुरक्षा, कृषि पार परामर्शी, किसान सेवा केंद्र, मृदा स्वास्थ्य कार्ड, कोल्ड स्टोरेज और गोदाम, इस तरह की सभी जानकारी उपलब्ध कराई जाती है इस ऐप के द्वारा। और याद रखिए आपका जो कृषि सहकारिता एवं किसान कल्याण मंत्रालय है ना, इसके द्वारा इसे जारी किया गया था।
ये ऐप विभिन्न, मतलब आपकी जो भी भारतीय भाषा है, इन सभी भाषाओं में उपलब्ध है ये ऐप। सही उत्तर क्या होगा इसमें? तो इसमें आपका बी ऑप्शन सही होगा, यानी कि क्योंकि चारों चारों कथन इसमें आपके सही है। सही कथन पूछ रहा है तो चारों कथन इसमें सही है। क्वेश्चन है हमारा अगला, क्या है क्वेश्चन? विश्व व्यापार संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर बात कथनों पर विचार करना है। विश्व व्यापार व्यापार संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। इसने उरुग्वे दौर की वार्ता 1986 से चौरानवे के परिणाम स्वरूप निर्मित शुल्क और व्यापार पर सामान्य समझौता गेट को प्रतिस्थापित किया है। बिल्कुल सही बात है, उसी को विस्थापित यानी कि गेट को प्रतिस्थापित करके आया हुआ है। विश्व व्यापार संगठन एकमात्र वैश्विक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो राष्ट्रों के बीच व्यापार के नियमों का निपटान करता है। ये भी सही है। दोहा विकास एजेंडा का एक मूल उद्देश्य कम से कम विकसित देशों की व्यापारिक संभावनाओं में सुधार करना है। ये आपका गलत है। याद रखिए, मैं फिर से बता रहा हूँ कि इन जितने भी आपके संगठन हैं, राष्ट्रीय हों फिर चाहे अंतर्राष्ट्रीय हो, सबके बारे में बहुत विस्तार से एक एक क्लास करके लिया गया है, क्योंकि यहाँ उतना विस्तार से बता पाना संभव ही नहीं है। ठीक है, तो वहाँ जाकर आप लोग पढ़ते रहिए। और अब तो MPPSC में आपने देखा कि एक पूरा टॉपिक ही रख दिया मेंस में महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से, तो उसके लिए भी बहुत ही ज़रूरी हो चुका है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो एक और दो कथन सही है। अगर आपसे यहाँ लिख देता कि सही नहीं है तो आप कह देते कि तीसरा कथन सही नहीं है। विश्व व्यापार संगठन की बात करें तो इसका डब्ल्यू टी ओ इसे कहते हैं। इसकी स्थापना हुई, इस अस्तित्व में आए उन्नीस सौ पंचानवे में। कब? उन्नीस सौ पंचानवे में। और सबसे नई यानी कि युवा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। और एक गेट यानी कि जो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद स्थापित हुआ था ना GATT, general agreement on tariff and trade, इसे प्रतिस्थापित करके आया हुआ है। और दोहा विकास वार्ता, दोहा विकास वार्ता का मूल उद्देश्य जो है अल्प विकसित, किसे? अल्प विकसित देशों के हेतु व्यापारिक संभावनाओं में सुधार करना है, अल्प विकसित देशों की। ठीक है। और इसके हेडक्वार्टर की अगर बात करें डब्ल्यू टी ओ के, तो आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में से इस देखने को मिल जाएगा। तो इसमें आपका ए कथन सही था, ए ऑप्शन सही था, एक और दो कथन सही है। ठीक है। क्वेश्चन है हमारे सामने, यूरिया के लिए वर्तमान अनुदान सब्सिडी व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। क्या करना है? विचार करना है।
सरकार अधिकतम खुदरा मूल्य निर्धारित करती है जिस पर किसानों को यूरिया का विक्रय किया जाना चाहिए, सही है। सरकार लागत एवं नियत नियत लाभ के आधार पर फार्मों को सब्सिडी अनुदान प्रदान करती है, ये भी सही है। यूरिया का आयात एजेंसियों द्वारा नहीं किया जाता है, ये गलत है आपका। एक बात याद रखिए, जो अनुदान सब्सिडी होता है ये इसलिए दिया जाता है कि जो उसमें हानि हो रही है उसकी भरपाई पूरी की जा सके। आप भी देखते हैं कि गैस सिलेंडर पर आपने देखा होगा सब्सिडी मिलती है आपको, तो सिलेंडर आपको उतने का ही मिलेगा जितने का वो है, लेकिन सरकार आपकी मदद कर देगी तो आपको मतलब आपको कम कीमत पर वो सिलेंडर उपलब्ध हो जाएगा। आपने देखा होगा कि सिलेंडर मतलब आपको अगर हज़ार रुपये का तो हज़ार ही देना पड़ेगा, लेकिन आप बाद में देखते हैं कि आपके अकाउंट में कुछ पैसे आ जाते हैं। ठीक है, तीसरा कथन इसमें गलत है। तीसरा गलत क्यों है आखिर? क्योंकि इसका आयात केवल एजेंसियों के माध्यम से ही किया जाता है और भारत में केवल तीन एजेंसियों को इसका आयात करने की अनुमति है। तो इसमें क्या है, एक और दो कथन सही था, तीसरा आपका गलत था। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। निम्नलिखित कथनों पर क्या करना है, विचार करना है। अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम विश्व Bank समूह का सदस्य है, ये सही है। या मध्यम आय और विश्व विश्वसनीय साख वाले निर्धन देशों की सहायता करता है, ये गलत है आपका। क्या है, ये गलत है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें एक कथन आपका सही है। अगर आपसे पूछता कि सही नहीं है तो केवल आपका दूसरा कथन सही नहीं था, तो इसमें ए ऑप्शन सही होगा। दूसरा कथन आखिर आखिर गलत क्यों है? क्योंकि आप जानते हैं कि यह विकासशील देशों में देशों में निजी क्षेत्र पर विशेष रूप से केंद्रित सबसे बड़ा वैश्विक विकास संगठन है। और विश्व Bank के तहत निम्नलिखित पांच संगठन आते हैं: पुनर्निर्माण विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय Bank, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी, निवेश विवादों के निपटारे के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र। ये सभी आपके विश्व Bank के तहत ही आते हैं संगठन। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग। क्या है अगला क्वेश्चन? निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। व्यापार लागत पर कृषि सर्वेक्षण फसलों की लागत संरचना और विभिन्न इनपुटों पर डेटा प्राप्त करने का एक तंत्र है, जिसका उपयोग भारत में विभिन्न फसलों की कीमत फसलों की खेती खेती के लिए किया जाता है। ये आपका बिल्कुल सही कथन है। व्यापार लागत पर कृषि को सर्वेक्षण कृषि और सहकारिता विभाग द्वारा डिजाइन किया गया है। डेटा संग्रह प्रतिवर्ष केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय सी एस ओ द्वारा किया जाता है। ये आपका गलत है। इसमें क्या पूछा है, उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो एक कथन आपका सही है, दूसरा कथन आपका गलत है।
दूसरा कथन आपका गलत क्यों है आखिर? क्योंकि यह सर्वेक्षण केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय सी सी एस ओ द्वारा डिजाइन किया जाता है, सी एस ओ के द्वारा। डेटा संग्रह कृषि और सहकारिता विभाग द्वारा प्रतिवर्ष किया जाता है, हर साल यानी कि, ठीक है। तो इसमें आपका केवल एक कथन सही है, ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारे सामने, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है हमें। याद रखिए जो ये जो अंतर्राष्ट्रीय या राष्ट्रीय संगठन होते हैं ये आपके प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से तो महत्वपूर्ण होते हैं, लेकिन मेंस में भी इनसे काफ़ी क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि इसीलिए आपके विस्तार से सभी संगठनों को पढ़ा दिया गया है, क्योंकि कोई भी आपका एग्जाम हो सभी में इससे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। क्या करना है? विचार करना है। इसमें यह एक कोटा आधारित संस्था है, बिल्कुल सही बात है। एक सदस्य देश का कोटा मोटे तौर पर विश्व अर्थव्यवस्था में इसकी सापेक्ष स्थिति को दर्शाता है, यह भी सही है। कोटा दुर्लभ मुद्रा मुद्रा में निर्धारित होता है, ये आपका गलत है। क्या है? ये आपका गलत है। और इसमें क्या पूछ रहा है, उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें एक कथन आपका सही है, दो कथन सही है, लेकिन तीसरा आपका कथन गलत है। तीसरा गलत क्यों है पहले वो जान लीजिए आप लोग। कोटा के आधार पर ही आईएमएफ की किसी इकाई विशेष को विशेष आहरण अधिकार प्राप्त होता है, ठीक है। और एक बात और याद रखिए, जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है इसकी स्थापना की अगर बात करें आईएमएफ की, तो इसकी स्थापना आपको देखने को मिलेगी 1945 में। कब? 1945 में ये देखने को मिलेगी इसकी स्थापना। मुख्यालय आपको बता ही चुका हूं कि वॉशिंगटन डीसी में इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसमें आपका ए ऑप्शन सही है, एक और दो कथन सही था। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या है अगला क्वेश्चन? भारत में कोशिकीय और आणविक जीव विज्ञान केंद्र से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। क्या करना है? विचार करना है। यह भारतीय विज्ञान शिक्षा और अनुसंधान संस्थान की तत्वाधान में संचालित होता है।
गलत है। यह एक प्रमुख शोध संस्थान है जो आधुनिक जीव विज्ञान के प्रमुख क्षेत्रों में उच्च गुणवत्ता युक्त बुनियादी अनुसंधान और प्रशिक्षण का संचालन करता है। सही है। Global molecular and cell biology biology network UNESCO द्वारा इसे सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में नामित किया गया है। ये आपका सही है। तो इसमें आपका दो और तीन कथन सही है, लेकिन पहला कथन गलत है। पहला कथन आखिर गलत क्यों है? यह जो आपका केंद्र है कोशिकीय एवं आणविक जीव विज्ञान केंद्र, ये आपका हैदराबाद में देखने को मिलेगा। इसका संचालन करता है वैज्ञानिक एवं जो औद्योगिक अनुसंधान परिषद है, यही इसका वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद के तत्वाधान में इसका किया जाता है। ठीक है, तो इसमें क्या पूछ रहा था, कौन सा कथन सही है, सही कथन पूछ रहा था। तो दो, दो और तीन कथन इसमें सही होगा, दो और तीन, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, रामप्पा मंदिर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। यह भगवान राम को समर्पित मंदिर है, गलत है। काकतीय राजवंश के शासनकाल के दौरान निर्मित यह विश्व की विरासत स्थल चयन प्रक्रिया 2019 में भारत की ओर से एकमात्र नामांकन था। नामांकन था, ये सही बात है। इसमें इसमें क्या पूछ रहा है वैसे, उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है पूछ रहा है। तो इसमें आप देख रहे होंगे केवल दूसरा कथन सही है, पहला कथन गलत है। यह मंदिर जो है आपका ये भगवान शिव को समर्पित है। किसको? भगवान शिव को। कहाँ है? पालमपेट ग्राम तेलंगाना में स्थित है। इस मंदिर के निर्माण की बात करें तो 1213 शताब्दी ईस्वी में काकतीय राजवंश के द्वारा बनवाया गया था। ठीक है, तो इसमें आपका केवल दूसरा कथन सही था। मैं फिर से बोल रहा हूं कि इस पॉइंट को हमेशा बड़े अच्छे से पढ़ लिया करिएगा। देखिए अगर यहाँ सही नहीं है तो आप क्या लगाते, केवल एक सही नहीं था, लेकिन इसमें पूछ रहा है सही है तो आपने क्या लगाया, दो केवल। तो इस पॉइंट को बड़े ध्यान से पढ़ा करिएगा, क्योंकि मैंने देखा है कि कई बार आते हुए क्वेश्चंस गलत कर बैठते हैं हम। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रत्यक्ष कर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। प्रत्यक्ष यानी कि डायरेक्ट टैक्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है।
प्रत्यक्ष कर का भुगतान किसी व्यक्ति या संस्था द्वारा सीधे निकाय को दिया जाता है, किया जाता है, सही है। निगम कर एक प्रत्यक्ष कर है, ये भी आपका सही है। क्या पूछ रहा है, कौन सा कथन सही है? तो एक कथन सही है आपका और दो कथन भी आपका सही है। एक बात और बताऊंगा, इनडायरेक्ट टैक्स पहले आपका हुआ करता था। देखिए हमारे देश में कोई भी हो, आप टैक्स देते हैं, कैसे देते हैं? एक डायरेक्ट टैक्स होता है, जैसे आयकर आपके पास आया है, इनकम है तो आप उस पर देते हैं, उसे डायरेक्ट टैक्स कह देते हैं। तो ये बहुत कम ही लोग देते हैं, लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स हर कोई देता है, फिर चाहे गरीब हो या कोई अमीर हो। क्योंकि आप देखते हैं कोई भी सामान खरीदते हैं, मान लीजिए एक आपने साबुन खरीदा तो उस पर भी तो टैक्स लगता है, तो उसे इनडायरेक्ट टैक्स कहा जाता था। लेकिन अब जानते हैं कि जीएसटी जब से आ गया तो सभी इनडायरेक्ट टैक्स आपके उसी के तहत आने लगे हैं, ठीक है। तो इसमें आपके दोनों कथन सही है। क्या है? दोनों कथन सही है। और डायरेक्ट टैक्स की अगर हम बात करें तो आयकर हो गया, निगम कर हो गया, संपत्ति कर हो गया, पूंजीगत लाभ कर हो गया, उपहार कर हो गया, ये सभी आपके प्रत्यक्ष कर के कुछ उदाहरण हैं। इसमें आपके दोनों कथन सही थे, यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल सही। क्वेश्चन है हमारे सामने अगला, अग्रिम मूल्य समझौता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। अग्रिम मूल्य समझौता के संदर्भ में क्या करना है? विचार। इसे वर्ष 2018 में लॉन्च, भारत में लॉन्च किया गया था। ये आपका गलत है। यह एक करदाता और कम से कम एक टैक्स प्राधिकरण के बीच ऐसा अनुबंध है जो परस्पर संबंधित कंपनियों के बीच लेन देन के लिए मूल्य निर्धारण विधि को पहले से ही तय करता है। ये आपका सही है। इसमें पूछ क्या रहा है, उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो आप देख रहे हैं केवल दूसरा कथन सही है, पहला कथन गलत है। क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कि भारत में अग्रिम मूल्य समझौता ये आपका कार्यक्रम की शुरुआत 2012 में हुई थी, वित्त अधिनियम 2012 और आयकर अधिनियम जो 1961 के अंतर्गत की गई थी। कब? 2012 में, ठीक है, याद रखिए। तो इसमें आपका क्या था, केवल दो कथन सही था, यानी कि बी ऑप्शन सही था। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या है अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन से देश भूमध्य सागर के साथ सीमा सीमा साझा करते हैं? याद रखिए आपका वर्ल्ड मैप्स पूरा पढ़ा चुका हूँ, एक पूरी बुक्स आती है आपकी, उसे कंप्लीट कवर कर चुका हूँ। उसमें आप पूरा आप देखेंगे, मुझे मेरा यही मानना है कि आप लोग ज्योग्राफी से ज़्यादा, किताब पढ़ने से ज़्यादा या कहीं रटने से ज़्यादा आप लोग मैप्स का मैप्स का सहारा लिया करिएगा, जिससे क्या रहता है कि आपको याद भी रहता है। और मैप्स में कई बच्चे पूछते भी हैं कि सभी देशों को याद कर पाना मुश्किल है, आपके ही लिए नहीं, हर किसी के लिए। तो जिस समय जिस साल में आप पेपर दे रहे हैं उस साल में जो भी चर्चा में रहा हो देश, उसके बारे में पॉइंट याद रखा करिएगा, उसी से क्वेश्चंस बनते हैं। क्योंकि इतने देश हैं और इतना कुछ मटेरियल है हमारे पास कि रट पाना मुश्किल है। ठीक है, तो आप उन्हीं को याद रखा करिए। और मानचित्र के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें सभी डला हुआ है, एक बार जाकर देख जरूर लें। ठीक है, अगर अच्छा लगता है तो ठीक है, वरना निकल जाइए। इस क्वेश्चन में क्या बोला है, निम्नलिखित में से कौन देश भूमध्य सागर के साथ सीमा साझा करते हैं? तो इसमें आप देखेंगे मोरक्को भी आपने देखा होगा, अल्जीरिया भी देखा होगा, ट्यूनीसिया भी देखा होगा। आप लोग एक बार उसे देख यार जरूर लें, क्योंकि वहाँ से आप काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा और आपका बहुत हाई लेवल का पढ़ाया गया है। आप उससे मुझे नहीं लगता है उसे पढ़ने के बाद आपका सिविल सर्विस का कोई क्वेश्चन गलत होगा, क्योंकि उसमें मैप्स का सहारा लेकर पूरा बताया गया है। ठीक है, तो इसमें आपके तीनों देश ये भूमध्य सागर से लगते हैं। क्या होगा, डी ऑप्शन। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि ऑर्डर ऑफ जायद ये समाचारों में रहा था। ऑर्डर ऑफ जायद पिछले साल की बात है। तो ये क्या है, किससे संबंधित है? तो आप सभी को मालूम होगा कि यूएई के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है ये आपका ऑर्डर ऑफ जायद। ठीक है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, क्योंकि हमारे जो प्रधानमंत्री साहब हैं उन्हें दिया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, क्या क्वेश्चन, चल निधि और तरलता समायोजन सुविधा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। यह एक राजकोषीय नीति साधन उपकरण है जो बैंकों को पुनर्खरीद समझौतों के माध्यम से धन उधार लेने की अनुमति देता है। ये आपका गलत कथन है। यह आर्थिक अस्थिरता के दौरान किसी भी अल्पकालिक नकदी के बहाव को नियंत्रित एवं नियमित करने में बैंकों की सहायता करता है। ये आपका बिल्कुल सही है कथन। इसमें पूछ क्या रहा है, उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो आप देख रहे हैं कि केवल दूसरा कथन सही है। इसमें पहला कथन आपका गलत है। पहला गलत क्यों है आखिर? क्योंकि आप देखेंगे चल निधि जो तरलता समायोजन सुविधा है, एल ए एफ बोलते हैं जिसे आप लोग, भारतीय रिजर्व Bank द्वारा अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों को आवश्यक मामलों में तरलता का लाभ उठाने हेतु विस्तारित एक सुविधा है। यह मौद्रिक नीति के क्रियान्वयन में प्रयुक्त किया जाने वाला एक प्रमुख टूल भी है।
इसके अंतर्गत रेपो और रिवर्स रेपो आते हैं, दोनों रेट आपके शामिल रहते हैं, जिनकी दरों पर नियंत्रण कर, करके भारतीय रिजर्व Bank रिजर्व Bank यानी कि आरबीआई भारत में यानी कि बाजार में उपलब्ध मुद्रा को नियंत्रित करती है। ठीक है, तो इसमें आपका केवल दो कथन सही था। कौन सा? दो। और याद रखिए रिजर्व Bank के बारे में भी याद रखिए, इससे वनडे एग्जाम में भी क्वेश्चन बन जाता है। इसकी स्थापना कब हुई थी? एक अप्रैल 1935 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। ठीक है, चलते हैं आगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, मौद्रिक नीति समिति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। मौद्रिक नीति समिति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें क्या करना है? विचार। रिजर्व Bank ऑफ इंडिया अधिनियम 1934 के तहत यह एक वैधानिक और संस्थागत फ्रेमवर्क है, ये आपका बिल्कुल सही बात है। इसे उर्जित पटेल उर्जित पटेल समिति की सिफारिश पर स्थापित किया गया, ये भी सही है। वित्त मंत्री समिति का पदेन अध्यक्ष होता है, ये आपका गलत है। इसमें क्या पूछ रहा है? उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो एक कथन इसमें सही है और दो कथन आपका सही है, लेकिन तीसरा कथन इसमें आपको गलत है। कौन सा? तीसरा। तीसरा आखिर आखिर गलत क्यों है, उस पर भी बात कर लीजिए। रिजर्व Bank के गवर्नर इस समिति के पदेन अध्यक्ष होते हैं, जबकि भारतीय रिजर्व Bank के डिप्टी गवर्नर मौद्रिक नीति समिति के प्रभावी प्रभारी के तौर पर काम करते हैं। ठीक है, ना कि वित्त मंत्री। और वित्त अधिनियम 2016 का जो था, इसके द्वारा reserve bank bank of India अधिनियम 1934 आरबीआई अधिनियम में संशोधन किया गया ताकि मौद्रिक नीति समिति को वैधानिक और संस्थागत रूप प्रदान किया जा सके। तो इसमें आपका कौन सा सही था? एक और दो सही था, तीसरा हम लोगों ने सही कर दिया। ठीक है, क्वेश्चन है हमारा अगला, एशिया प्रशांत एशिया एवं प्रशांत के लिए आर्थिक तथा सामाजिक आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है हमें। इसका मुख्यालय थाईलैंड के बैंकॉक शहर में देखने को मिलेगा, सही है। क्या है? सही है।
भारत एकमात्र दक्षिण एशियाई राष्ट्र है जो यूनिस्कैप का सदस्य है, यानी कि एशिया एवं प्रशांत के लिए जो आर्थिक तथा सामाजिक आयोग बना हुआ है, इसका भारत एकमात्र दक्षिण एशियाई राष्ट्र है। ये आपका गलत है। क्या है? गलत है। इसमें क्या पूछ रहा है? उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो आप देख रहे हैं कि एक केवल कथन आपका सही है, ए ऑप्शन सही है। दूसरा कथन आखिर गलत क्यों है, उस पर भी बात करता हूं। ए, एशिया और प्रशांत महासागर के लिए जो संयुक्त राष्ट्र का आर्थिक और सामाजिक आयोग है, जिसे ई स्कैप भी बोलते हैं आप लोग, एशिया प्रशांत क्षेत्र के लिए संयुक्त राष्ट्र की एक क्षेत्रीय विकास शाखा है। और इसकी स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ सैंतालीस में देखी गई थी। कब हुई इसकी? उन्नीस सौ सैंतालीस में। इसका मुख्यालय आपको थाईलैंड के बैंकॉक शहर में देखने को मिलेगा। और सभी दक्षिण एशियाई राष्ट्र यूनिस्कैप के सदस्य हैं, जैसे भारत हो गया आपका, मालदीव हो गया आपका, नेपाल हो गया, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ना कि सभी ये सभी देश शामिल हैं इसमें। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, निम्नलिखित में से कौन सा उत्सव, कौन से उत्सव जो भारत में पारंपरिक नए साल का जश्न मनाते हैं? निम्नलिखित में से कौन से उत्सव जो भारत में पारंपरिक नए साल का जश्न मनाते हैं? इसमें आप देखेंगे गुड़ी पड़वा, सजीबू चिरोबा, ओलिंग, ये तीनों आपके हैं। क्या है? तीनों ए है। गुड़ी पड़वा ये आपने सुना होगा, हिंदू चंद जो चंद कैलेंडर है इसके अनुसार चैत शुक्ल शुक्ल प्रतिपदा के महीने में नए साल के रूप में मनाया जाता है। यह उत्सव आपको कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र सहित दक्खन का जो क्षेत्र है इन सभी में आपको देखने को मनाना मनाया जाता है, वहाँ देखने को मिलेगा। यह मेइती मणिपुर का एक जातीय समूह का महान अनुष्ठानिक उत्सव है। कौन सा? और जो मणिपुर के चंद माहू सजीबू के पहले दिन मनाया जाता है, प्रत्येक अप्रैल वर्ष अप्रैल माह में। और ए ओलिंग, ए ओलिंग उत्सव बसंत के आगमन और आगामी अच्छी फसल हेतु प्रार्थना करने के लिए ये इसका उत्सव किया जाता है। इसके उत्सव की बात करें तो अप्रैल के, अप्रैल माह के पहले सप्ताह में इसका, इसे मनाया जाता है। ठीक है, तो इसमें आपका डी ऑप्शन है, तीनों है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या है? समाचारों में रहा कोन्याक नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? ये आपका नागालैंड से संबंधित है। किससे? नागालैंड से संबंधित है।
कौन याक जनजाति सोलह नागा जनजातियों में से एक है और इस समुदाय के लोग मुख्य रूप से नागालैंड के मोन जिले में आपको देखने को मिलेंगे और यही लोग इसे मनाते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। ये क्वेश्चन आपका कई बार बन चुका है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या करना है? विचार करना है। यह ले लेप ले प्लस और मोल्टन द्वारा प्रस्तावित किया गया था, बिल्कुल गलत है। इस सिद्धांत के अनुसार संयुक्त महाद्वीप संयुक्त महाद्वीप का भूभाग पैंथालासा कहलाता था, ये भी आपका गलत है। इसमें पूछ क्या रहा है, उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो आप देख रहे हैं दोनों कथन गलत हैं आपके, ना तो एक सही है और ना ही दो सही है। तो इसमें आखिर सही क्या होगा उसे याद रखना है आपको। जर्मन मौसम मौसमविद थे अल्फ्रेड वेगनर। कौन? अल्फ्रेड वेगनर। इस पॉइंट को, इस नाम को हमेशा याद रखिए क्योंकि इससे भी क्वेश्चन बन जाता है। अल्फ्रेड वेगनर ने महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत सन 1912 में प्रस्तावित किया। यह सिद्धांत महाद्वीप और महासागरों के वितरण से ही संबंधित था। और पेंजिया का अर्थ होता है जो संपूर्ण पृथ्वी और विशाल जो महासागर था उसे पैंथालासा कहते थे, जो जल ही जल से था। ठीक है, तो इसमें ना तो एक सही था और ना ही दो, यानी कि डी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा अगला क्या है, निम्नलिखित को सम्मिलित करना है। एक तरह से सही जोड़ियां देखते थे ना आप छोटी क्लासों में, उसी तरह की ये आपकी साथ देखी जा रही है। तो इसमें क्या होगा, golden handshake, golden handshake कर्मियों को कार छोड़ने के लिए किया जाने वाला भुगतान है। Golden hand cup, golden hand cup प्रतिद्वंदियों से कर्मियों को बच, बचने के लिए दिया जाने वाला बोनस है। गोल्डन हेलो, गोल्डन हेलो नए कर्मियों को आकर्षित करने के लिए किया जाने वाला भुगतान है। गोल्डन फिस्कल रूल ये सरकार द्वारा निवेश के लिए लिया गया उधार, ना कि खर्च के लिए। ठीक है, तो इसमें नीचे दिए गए कूट का उपयोग कर सही उत्तर चुनना था हमें। तो इसमें आप देखेंगे क्या है, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। क्या होगा? सी। जो गोल्डन गोल्डन हैंडशेक है ये किसी कंपनी द्वारा अपने कर्मचारी जो होते हैं को अपनी सेवा के कार्यकाल की समाप्ति से पहले नौकरी छोड़ने के लिए कंपनी द्वारा किया गया भुगतान होता है, golden handshake. Golden hand cup की बात करें तो ये किसी कंपनी द्वारा अपने कर्मचारी आमतौर पर शीर्ष रैंकिंग को अपने साथ बनाए रखने के लिए या फिर उन्हें अन्य कंपनियों द्वारा शिकार बनाए जाने से बचाने के लिए रॉयल्टी या बोनस के रूप में दिया जाता है। अगर गोल्डन हेलो की बात करें तो नए कर्मचारियों को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए कंपनी द्वारा भुगतान की गई एक बड़ी राशि राशि होती है। और गोल्ड गोल्डन रूल की बात करें अगर तो एक राजकोषीय नीति का रुख है जो यह सुझाता है कि आर्थिक चक्र में सरकार को केवल निवेश के लिए उधार लेना चाहिए और वर्तमान व्यय का वित्त पोषण नहीं करना चाहिए। या इस नियम के प्रभाव के तहत विकसित संतुलन, संतुलित बजट, जीरो बेस्ड बजट की दिशा में भी किया गया प्रयास है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग। क्या है क्वेश्चन हमारा? निम्नलिखित में से कौन से कार्यक्रम पहल अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के अंतर्गत शामिल है? जब से आपने देखा है 2014 से गवर्नमेंट बदली हुई है तो इस पर कुछ ज़्यादा ही महत्व दिए जा रहे हैं, क्योंकि आप भी जानते हैं कि देश में देखिए एक समय आप सोचिए कोयला खत्म हो जाएगा, आप सोचिए कच्चा तेल खत्म हो जाएगा, तो हमें कुछ ऐसे साधन तो देख लेने चाहिए कि जो हमारे साथ बने रहें, एक तरह से ना प्रदूषण कम फैलाएं और कम से कम हमारे साथ हमें ऊर्जा तो दें। तो आप सूर्य को देखिए, आप वायु के देख सकते हैं, सूर्य सौर से अगर हम लोग सूर्य से अगर बिजली बनाने लगते हैं तो ये सूर्य कब तक रहेगा? जब तक हमारा जीवन धरती पर है। जल हो गया जैसे, तो इसी के लिए इसका उपयोग करते हैं। तो इसमें क्या होगा? निम्नलिखित में से कौन से कार्यक्रम पहल अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के अंतर्गत शामिल है? कृषि उपयोग के लिए सौर अनुप्रयोग प्रवर्धन, सही बात है। सौर मिनी ग्रिड प्रवर्धन, ये भी सही है। व्यापक पैमाने पर किफायती वित्त, ये भी सही है। डिजिटल इन इन्फोपीडिया, ये भी आपका सही है। सामान्य जोखिम न्यूनीकरण व्यवस्था, ये भी आपका सही है। इसमें आप देखेंगे पांचों जो आपके ऊपर कूट दिए गए हैं ये पांचों सही है। क्या है? पांचों सही है। तो इसमें आपका डी ऑप्शन देखने को मिलेगा। क्या डी ऑप्शन देखने को मिलेगा? भारत और फ्रांस की पहल अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, जिसे आई एस ए के नाम से आप लोग जानते हैं, 6 दिसंबर 2017 को लागू की गई थी। 6 दिसंबर 2017 को। और इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि इसका मुख्यालय आपको भारत के गुरुग्राम हरियाणा में देखने को मिलेगा। ठीक है, तो याद रखिए। क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या है? क्या है क्वेश्चन? वस्त्र और परिधान क्षेत्र में निर्यात और रोजगार, विशेष रूप से महिलाओं के लिए रोजगार वृद्धि की अभूतपूर्व क्षमता है। साथ ही इस क्षेत्र में श्रम लागत के बढ़ने से वस्त्र निर्यात में बाजार में चीन की हिस्सेदारी के खोने का ऐतिहासिक अवसर भी है। निम्नलिखित में से कौन से कारक हैं जिनकी वजह से भारत इस अवसर का लाभ उठाने में सक्षम नहीं हो पा रहा है? कौन कौन से कारक हैं इसमें?
अन्य विकासशील अर्थव्यवस्थाओं से प्रतिस्पर्धा, बिल्कुल सही बात है। उच्च घरेलू कर, ये भी सही है। कठोर श्रम कानून, ये भी सही है। उच्च लॉजिस्टिक, उच्च लॉजिस्टिक लागत, ये भी आपका सही है। ये चारों कारक हैं इसमें, ठीक है। तो इसमें क्या होगा आपका? ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग। क्या है अगला क्वेश्चन हमारे सामने? निम्नलिखित में से कौन कभी-कभी समाचारों में दिखने वाले पद दोहरे तुलन पत्र की समस्या का सर्वाधिक उपयुक्त वर्णन करता है? कभी-कभी आप समाचारों में देखते हैं जो दोहरे तुलन पत्र की समस्या क्या होती है। जब इसमें होगा आपका जब बैंकिंग तथा कॉरपोरेट क्षेत्र दोनों दबाव में हो, यानी कि बुरी स्थिति में हो, तो इसमें क्या होगा? सी, सी ऑप्शन सही है। भारत के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत दोहरे तुलन पत्र की समस्या है, यानी कि ट्विन बैलेंस शीट प्रॉब्लम का सामना कर रहा है, जहां बैंकिंग तथा कॉरपोरेट दोनों ही क्षेत्र दबाव में है। यह केवल कम मात्रा में नहीं बल्कि विश्व में व्याप्त दबावों की उच्चतम अवस्था भी है। भारत का एनपीए देखते हैं आप लोगों की अनुपात किसी भी अन्य प्रमुख उभरते बाजारों से अधिक देखने को मिलेगा। यहाँ तक कि जो पूर्वी एशियाई संकट के दौरान कोरिया में देखे गए चरम स्तर से भी काफी अधिक देखने को मिल रहा है। तो इसमें आपका सी। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक संख्या जारी करता है? सूचकांकों को, को आप लोग याद रखिए बड़े ध्यान से, और इन्हें जो संस्था है जो जारी करती है उसका नाम भी आप लोग याद रखिए, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस आपके बनते रहे हमेशा, सिविल सर्विस में आपके हमेशा पूछे जाते हैं। तो इसे कौन जारी करता है? श्रम ब्यूरो। कौन? श्रम ब्यूरो। औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक आपका श्रम ब्यूरो एवं जो श्रम एवं रोजगार मंत्रालय है इसके द्वारा जारी किया जाता है। यह सूचकांक आपका सीपीआई सूचकांक में सबसे पुराना है, क्योंकि इसका प्रसार की यानी कि प्रचार की निकालने की बात हो तो 1946 से निकाला जा रहा है। कब से? 1946 से। तो ये थे आपके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। तो इसके साथ आपका पांचवा टेस्ट भी खत्म हो जाता है। मिलते हैं छठवें टेस्ट के साथ, ठीक है। अच्छे से लगा लीजिए इन्हें, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है।